अस्सलाम वालेकुम ladies and gentlemen and welcome in the video. ये वीडियो एक इंट्रोडक्टरी वीडियो है ऑन CPEC. बहुत ही अहम टॉपिक है CPEC के हवाले से। दरअसल इंटरनेट पे और टेलीविज़न के ऊपर भी आप बहुत सी इंफॉर्मेशन सुनते रहते हैं। अ, अगर मैं अपनी बात करूं एज़ अ टीचर तो मेरे पास भी इतनी इन्फॉर्मेशन आती है कि समटाइम हम इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं कि एक ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन कौन सी है और एक ऐसी इंफॉर्मेशन जो अभी रिलायबल सोर्स से कंफर्म नहीं हुई है वो कौन सी है। इसलिए हमने ये सोचा कि आज क्यों ना हम CPEC के हवाले से बात करें, ओरिएंटेशन से लेके एक एंटरप्रेन्योरियल लेंस से लेकर उसको एक एडवांस लेवल तक की जो डिस्कशन है उसको आपके लिए लेकर आएँ, हम भी ताकि सीख सकें और आपके लिए भी लेकर आ सकें कि एक राइट अंडरस्टैंडिंग जो है ऑफ CPEC, जो कि एक बहुत ही ज़बान ज़द आम है आजकल, वो बेसिकली है क्या। आ, उसके लिए अपने स्टूडियोज़ में आज जो मैंने CPEC के हवाले से डिस्कस करने के लिए और इन्फॉर्मेशन को कंफर्म करने के लिए बुलाया है, she is Doctor Zainab Ahmed, PhD हैं इंटरनेशनल रिलेशंस में और डॉक्टर ज़ैनब की बहुत सी पब्लिकेशंस हैं बेसिकली रीजन सिक्योरिटी और CPEC के ऊपर। So Doctor Zainab, first of all thank you very much for joining us in the studio. Doctor Zainab से जो मैंने बहुत से सवाल करने हैं, एक तो मैंने उनसे ये समझना है कि CPEC बेसिकली है क्या और जो कॉमन मिथ इसके साथ जुड़ी हुई है वो क्या है। फिर मैंने अपने ढेर सारे सवालों की लिस्ट में ये भी रखा हुआ है कि इसका ओवरऑल एक जो इम्पैक्ट है रीजन पे वो क्या हो सकता है, पाकिस्तान का जो एक रीजन है पाकिस्तान के ऊपर इसका क्या इम्पैक्ट है, और उसके हवाले से सबसे अहम चीज़ जो हमारी समझने की है कि इसका जो एक हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव या बैकग्राउंड है वो क्या है। ज़ैनब के साथ मेरे साथ स्टूडियो में है डॉक्टर रिजवान सलीम। रिजवान को आ, मैं ये वाले सवाल इनके सामने रखूँगी कि CPEC का जो एंटरप्रेन्योरियल लेंस है, यानी पाकिस्तानी एंटरप्रेन्योर्स के लिए CPEC क्या है, इसकी जो अपॉर्चुनिटी विंडो ओपन हुई है उसके लिए बीइंग एन एंटरप्रेन्योर क्या तैयारी करनी है, और ख़ास तौर के ऊपर जो एक सबसे अहम सवाल किया जाता है वो यही किया जाता है कि CPEC हमारे एसएमई सेक्टर के लिए कितनी बड़ी अपॉर्चुनिटीज़ लेकर आ रहा है। So Rizwan, thank you very much for joining us in the studio. Start लेते हैं डॉक्टर ज़ैनब आपसे। पहले तो हमें ये बताइए CPEC क्या है, इसका हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव क्या है?
जी, अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम।
बहुत शुक्रिया मुझे यहाँ बुलाने के लिए और एक इंतहाई अहम मौजू पे बात करने के लिए। CPEC, अगर हम इसको हिस्ट्री में देखें, ये हमें आज एक नया कॉन्सेप्ट लगता है, लेकिन तारीख़ में आपको इसके एक बहुत लंबी तारीख़ है इसकी, जिसको सिल्क रोड कहा जाता है। एक पुराना रास्ता जो चाइना से लेकर।
वेस्ट में बहुत दूर तक फैला हुआ था, जो सेंट्रल एशिया से गुज़रता था, जो साउथ एशिया से गुज़रता था, मिडल ईस्ट से गुज़रता था। और वो सिर्फ सिल्क रोड इसको इसलिए कहा जाता था क्योंकि वो चाइना चाइनीज़ सिल्क बेसिकली यहाँ से एक्सपोर्ट होता था इन सारे इलाकों में। लेकिन जो एक ट्रेड रूट होता है और तारीख़ में जितने भी तजारती रास्ते रहे हैं, वो सिर्फ उनका मकसद तजारत नहीं रहा। वो तजारत के साथ people to people contact, cultural exchange, civilizational exchange, knowledge exchange, इन सब के ज़र इन सब का ज़रिया रहा है। तो जिस तरह इसको भी न्यू सिल्क रोड कहा गया और 2011 में अमेरिका की तरफ से ये एक कॉन्सेप्ट आया जब हिलरी क्लिंटन फॉरेन मिनिस्टर थी अमेरिका की, फॉरेन सेक्रेटरी थी, कि इस silk road, old silk road को रिवाइव किया जाए। तो उन्होंने ये कॉन्सेप्ट दिया, लेकिन जो रिसोर्सेज इसके लिए रिक्वायर्ड थे वो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के पास नहीं थे उस वक्त। 2013 में President Xi of China, he gave this concept of new Asian security. New Asian security का मतलब ये था कि आ, हम जो सोवियत यूनियन के डिमाइस के बाद अब बिल्कुल वेस्टर्न एक वर्ल्ड ऑर्डर के अंडर तहत दुनिया चल रही है, अब एशिया को एक नई आउटलुक देनी चाहिए जो कि एशियंस खुद लीड करें, and that should be according to the requirements of Asians. And और जो पर्सपेक्टिव था वो ये था कि जो आपकी सिक्योरिटी है वो इनकम्प्लीट रहती है विदाउट इकोनॉमिक सिक्योरिटी। तो उसके लिए एक कॉन्सेप्ट दिया गया one belt one road. One belt, इसमें बड़ी मज़े की बात यह है कि one belt one road actually जो रोड है ये सी लेन्स ऑफ कम्युनिकेशन जितनी भी हैं इंडियन ओशन और पैसिफिक ओशन की, जो कि ये तजारती गुजरगाहें हैं जहाँ से बहुत ज़्यादा चाइना और साउथ ईस्ट एशिया की ट्रेड होती है, उसको रोड का नाम दिया गया। और जब ये कनेक्ट करती हैं आके ज़मीनी रास्तों से, रोड्स और रेलवे नेटवर्क से, तो उसको बेल्ट कहा गया। और वन बेल्ट वन रोड को का नाम फिर जब इस पे बहुत ज़्यादा वेस्ट की तरफ से ये क्रिटिसिज्म आया कि शायद ये वन वर्ल्ड की तरफ ले जाया जा रहा है, तो फिर इसका नाम मॉडिफाई कर दिया गया बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव। तो बी आर आई एक बेसिकली जो कॉन्सेप्ट है, जो प्रेसिडेंट जी का विजन है, to connect 64 countries from Myanmar to Vienna, from the eastern most port of Myanmar to the western most port of Vienna. तो ये एक्चुअली यूरेशियन लैंड मैस को कनेक्ट करने का है, जिसमें 64 टू 67 कंट्रीज को कनेक्ट किया जाता है। और ये ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स का प्रोजेक्ट है जिसमें एक बहुत बड़ी इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट की तरफ लेके जाया गया। यहाँ पे मैं ये बता दूं कि इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट एक बहुत अहम ज़रूरत है एशिया।
और जब भी कोई लीडिंग पावर आती है दुनिया की स्टेज के ऊपर तो वो इंफ्रास्ट्रक्चर में सबसे पहले इन्वेस्ट करती है। जब वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ ने अपनी फंडिंग शुरू की तो वो सत्तर फीसद अपनी टोटल फंडिंग का इंफ्रास्ट्रक्चर में देते, जो कि अब कम होके तीस फीसद रह गई है। हर साल एशिया में पाँच ट्रिलियन डॉलर्स की इंफ्रास्ट्रक्चर डेफिसिट होता है। तो ये इस प्रोजेक्ट की एकदम से जो एक्सेप्टेबिलिटी थी एशिया में, उसकी भी एक बड़ी वजह ये थी कि जो infrastructure development, roads, new cities, railways, trade routes, इन सब की डेवलपमेंट के ऊपर जो फोकस किया गया बीआरआई में, उसकी पहले से बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी एशिया में। इसलिए एशियन कंट्रीज़ ने इसको सबसे पहले, और पर्टिकुलरली इन मुल्कों ने, South Asia, Central Asia, South Asia में पाकिस्तान, उसके बाद सबसे अहम पाकिस्तान है। साउथ ईस्ट एशिया में आप चले जाएं तो बांग्लादेश, म्यांमार, ये ये मुल्क बहुत एक्टिवली इन्वॉल्व होना चाह रहे हैं इसमें।
क्योंकि शायद इन्हीं मुल्कों में सबसे ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट की ज़रूरत भी है, बहुत ज़्यादा।
इंडोनेशिया सबसे ज़्यादा इन्हीं में रही। इंडिया ने इनिशियली अभी इस आ, को ज्वाइन नहीं किया, और इंडिया की तरफ से जो मसला है वो इसलिए है क्योंकि इंडिया अपने आप को चाइना का डायरेक्ट राइवल देखता है इस रीजन में, तो इंडिया की तरफ से अभी रिलक्टेंस है। अब जब हम इकोनॉमिक कॉरिडोर की बात करते हैं तो जो एक गुजरगाह है किसी मुल्क या दो मुल्कों में, जो जो कि तजारती रास्तों को बहुत आसान बना देती है, ये कॉन्सेप्ट है इकोनॉमिक कॉरिडोर्स का। और जहाँ पे भी इकोनॉमिक कॉरिडोर्स डेवलप होते हैं उसके साथ नए शहर बनते हैं, नई इंडस्ट्रीज लगती हैं, नई आबादियाँ बनती हैं। तो जो टोटल इकोनॉमिक कॉरिडोर्स हैं बीआरआई के तहत वो छः हैं, जिनमें Myanmar China, Myanmar Bangladesh India, China Central Asia, China Pakistan economic corridor, China Mongolia economic corridor. तो उसमें जो एक बहुत अहम है जिसको फ्लैगशिप प्रोजेक्ट ऑफ बीआरआई कहा जाता है, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, उसकी वजह ये है,
And that is CPEC basically, China Pakistan economic corridor.
CPEC, Pakistan corridor.
ठीक,
उसकी वजह ये है, जैसा मैंने पहले बताया कि जो समंदरी गुजरगाह हैं, sea lines of communication in Indian Ocean and Pacific Ocean, उनको कनेक्ट जो करता है ज़मीनी रास्तों से, वो चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर का जो स्टार्टिंग पॉइंट है Gwadar deep sea port. Gwadar port is that very important point. अगर आप ग्वादर पोर्ट की एक ज़्यादा अहम बात यह है कि ये जो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ है, जो एक पानी का हिस्सा है दरमियान ईरान और दूसरी तरफ गल्फ कंट्रीज जो हैं, मिडल ईस्ट Oman, Saudi Arabia, UAE, Qatar, Kuwait, उनके दरमियान जो पानी का हिस्सा है जहाँ से तकरीबन दुनिया का अस्सी फ़ीसद तेल निकाला और ट्रांसपोर्ट किया जाता है, उसके बिल्कुल शुरू के ऊपर ग्वादर।
ओमान। मेरे ख्याल से बिल्कुल बिल्कुल।
और ग्वादर को जो डीप सी पोर्ट कहा जाता है वो इसलिए क्योंकि अदरवाइज़ आपके जो पोर्ट्स हैं उनके ऊपर जब एक शिप लंगर अंदाज होता है तो उसके साथ आपको बहुत सारे छोटे जहाज़ लगा के वहाँ से माल लाना पड़ता है। तो ये नेचुरली ज़मीन का हिस्सा इतना आगे है पानी में कि बड़ा बहरी जहाज़ इसके बिल्कुल साथ लंगर अंदाज हो सकता है। और इसमें नेचुरली एक सौ बीस से ज़्यादा बर्थ्स की गुंजाइश है।
बिल्कुल।
तो जब अस्सी फ़ीसद तेल यहाँ से गुजरता है तो ग्वादर के अंदर जाहिर है कि दुनिया की उन मुल्कों का इंटरेस्ट पैदा हो जाता है जिनका तेल यहाँ से आता है, जिनमें लीडिंग चाइना। चाइना का अस्सी फ़ीसद तेल जब यहाँ से ट्रांसपोर्ट होता है और वो जब पूरे के पूरा इंडियन और पैसिफिक ओशन गुजर के जाता है तो वो तक, तकरीबन साढ़े बारह हज़ार किलोमीटर रास्ता है स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ से चाइना के मशरकी पोर्ट तक, और फिर चाइना के मशरकी हिस्से से मगरबी हिस्से तक का साढ़े चार हज़ार किलोमीटर का रास्ता है। ग्वादर से जब आप काशगर जाते हैं चाइना के सिंकियांग ऑटोनमस रीजन में, वहाँ तक ये रास्ता सिर्फ ढाई हज़ार किलोमीटर और ज़मीनी रास्ता है,
एक बहुत, यानी कि एक बहुत बड़ा आप कह सकते हैं कि ब्रेक थ्रू है ये उनके लिए कि इतना ही कट हो जाता है, उसमें कॉस्ट भी, टाइम भी, सब चीज़ों की बचत है।
बहुत ज़्यादा बचत है।
इंडीड।
और उसके अलावा जो चाइना का एक बहुत बड़ा इशू है वो है मलाका डायलेमा, कि जब यहाँ से ये गुजरगाह गुजरती है स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ से निकल के, ये स्ट्रेट ऑफ मलाका इंडोनेशिया और मलेशिया के दरमियान जो गुजरगाह है, बहरी गुजरगाह, वहाँ से जब ये जहाज़ गुजरते हैं तो चाइना को बहुत बड़ा मसला है कि उसके बिल्कुल आगे और पीछे दाएं बाएं अमरीकी बहरी जहाज़ बैठे, तो सिक्योरिटी के इश्यूज बहुत बढ़ जाते हैं, जिसको कहा जाता है मलाका डायलेमा।
सो सिक्योरिटी के इश्यूज भी हैं।
अमेरिका के सिर्फ तेरह से पंद्रह जहाज़ बड़े आराम से मलाका, स्ट्रेट ऑफ मलाका को ब्लॉक कर सकते हैं।
सही।
तो ये एक बहुत बड़ा ऑल्टरनेटिव प्रोवाइड करता है। इसका ये कतई मतलब नहीं है कि चाइना अपनी पूरी की पूरी ट्रेड इस तरफ डाइवर्ट कर सकता है, लेकिन ये एक बहुत डाइवर्सिटी प्रोवाइड करता है,
बड़ा एक ऑल्टरनेट रूट है, बहुत बड़ा ऑल्टरनेट रूट है।
बहुत बड़ा ऑल्टरनेट रूट है। दूसरी एक बहुत बड़ी अहमियत इसकी चाइना के लिए ये है कि चाइना की चूँकि इनिशियली सारी पोर्ट्स जो थी वो ईस्ट में थी, पैसिफिक ओशन की तरफ लगती थी, तो चाइना की सारी development eastern China, western China develop नहीं। अब इसमें जो एक बहुत बड़ा इकोनॉमिक जोन बनाने जा रहा है चाइना सिंकियांग में।
वो सिंकियांग ऑटोनोमस रीजन में, जिसको ग्वादर से कनेक्ट किया जाएगा, वहाँ वो एक बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू होगा चाइना के लिए अपने वेस्टर्न एरियाज को डेवलप करने के लिए, और वहाँ से फिर डायरेक्टली वो सेंट्रल एशिया, रशिया, यूरोप, वहाँ तक ये कनेक्टिविटी जाएगी। पाकिस्तान के लिए ये बहुत बड़ी इम्पोर्टेंस है कि चाइना, CPEC जो है वो चाइना का तो एक वेस्टर्न एरिया कवर करता है सिर्फ, और बीआरआई का एक इंतहाई अहम प्रोजेक्ट है ये, लेकिन पाकिस्तान पूरे का पूरा इसमें कवर होता है। ग्वादर से लेके खुंजराब तक ये तीन रूट्स हैं, जिसमें लैंड रोड्स भी कवर होती हैं और रेलवे नेटवर्क्स भी कवर होते हैं। तो ये आपके चारों सूबों को, फिर आपका ऊपर जो गिलगित बल्तिस्तान का इलाका है वहाँ से ये इस्लामाबाद पिंडी तक ये तीन रूट्स जाते हैं, और उसके ऊपर फिर ये एक वाहिद रूट है जो गिलगित बल्तिस्तान से गुजरता है। तो अगर ये कहा जाए, बल्कि ये एक हकीकत है कि कराकरम हाईवे असल में एक पहला फेज़ था CPEC का, क्योंकि कराकरम हाईवे ही है गिलगित बल्तिस्तान में जो नॉर्दर्न रूट है CPEC का, तो यकीनन कराकरम हाईवे CPEC का पहला फेज़ था। अब हम देखा जाए, उस हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट में देखा जाए तो हम उससे नेक्स्ट फेज़ में दाखिल हो चुके हैं।
सही।
तो CPEC जो है वो पाकिस्तान के अंदर जो एक बहुत ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट को रेवोल्यूशनाइज करता है। फिर तीसरी अहम बात यह है कि पाकिस्तान के लिए इसकी इम्पोर्टेंस बहुत ज़्यादा है कि जो मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट थी चाइना की, वो इंफ्रास्ट्रक्चर में भी एनर्जी में।
सही।
इनिशियल इन्वेस्टमेंट जब ये अनाउंस हुआ सितंबर 2013 में CPEC को अनाउंस किया गया, तो इनिशियल इन्वेस्टमेंट उस वक्त छियालीस अरब डॉलर, जिसमें से तकरीबन वेरिएशंस अमाउंट्स में आती रहीं और आती भी रहेंगी, फिगर्स चेंज होती रही, लेकिन उस वक्त ये कहा गया कि ये इन्वेस्टमेंट छत्तीस अरब डॉलर तक भी गई एनर्जी प्रोजेक्ट।
फिगर्स चेंज होते रहेंगे। सही।
और एनर्जी के ऊपर, एनर्जी में रिलायंस जो है पाकिस्तान की, क्योंकि पाकिस्तान का 65 परसेंट एनर्जी इनपुट जो है वो थर्मल से आता है, तो ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है पाकिस्तान के लिए। और हम उस वक्त जिस एनर्जी इलेक्ट्रिसिटी आउटेज से गुजर रहे थे, हमारी इंडस्ट्री जिस तरह से इफ़ेक्ट हो रही थी, ये इमीडिएट बहुत बड़ा रिलीफ था, शॉर्ट टर्म में भी, मीडियम टर्म में भी है, और लॉन्ग टर्म में ये हमारे एनर्जी सेक्टर के लिए बहुत बड़ा रिलीफ लाएगा, क्योंकि जाहिर है जितनी इन्वेस्टमेंट एनर्जी में होगी, उस हिसाब जितनी इन्वेस्टमेंट इंडस्ट्री में होगी उसी हिसाब से एनर्जी में इन्वेस्टमेंट होगी।
बिल्कुल।
दूसरा एक बहुत अहम हिस्सा आपके सवाल का ये था कि ये ईस्ट इंडिया कंपनी है।
बिल्कुल, ये हम रिकॉर्डिंग से पहले जब डिस्कस कर रहे थे तो मैंने कहा था कि मैं ज़ैनब आपसे ये सवाल ज़रूर करूँगी, बिकॉज़ जितने आपने पूरा एक्सप्लेन किया तो आ, हमारे ऑडियंस को भी ये पता चला होगा कि CPEC एक हिस्टोरिकल प्रेजेंस रखता है, एक हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव है इसका, ठीक है, और ये एक रिवाइवल है। अच्छा, आपकी जितनी आपने डिटेल्स बताई उससे ये भी नज़र आ रहा है कि जो एक वर्ल्ड ऑर्डर पॉलिटिकल शिफ्ट है ये उसका भी पेश खैमा है। तो मेरे जहन में सवाल ये आ रहा था क्योंकि पाकिस्तान जो है वो एक एक, एक बेनिफिशरी है, एक मेजर बेनिफिशरी है इसका, तो CPEC के हवाले से बहुत से डिस्कशंस में सुनते सुनते ये भी आया कि ये भी एक तरह की ईस्ट इंडिया कंपनी ना हो पाकिस्तान के लिए। सो, मैंने ये सोचा हुआ था कि सवाल मैं आपसे ज़रूर पूछूंगी कि इज़ इट सो, कैसा है?
ईस्ट इंडिया कंपनी के देखें, जब हम उसको सियासी, समाजी बहुत से तनाजुर से देखते हैं तो सबसे अहम कब्ज़ा जो था वो ईस्ट इंडिया कंपनी ने आखिर में हुकूमत के ऊपर किया। चाइना जो है वो इम्पीरियलिस्ट पावर कभी भी नहीं रहा हिस्ट्री में, उस तरह की एक्सपेंशनिस्ट पावर कभी भी नहीं रहा।
बिल्कुल।
दूसरी अहम बात ये है कि ये जो इंफ्रास्ट्रक्चरल इन्वेस्टमेंट के प्रोजेक्ट होते हैं ये हमेशा से तारीख़ का हिस्सा रहे। जो भी ग्लोबल पावर होती है वो अपना, ज़ाहिर है कि अपना असर रसूख दुनिया में रखने के लिए वो इन्वेस्टमेंट करती है। हम आ, आ, मैं समझती हूँ, मेरा ज़ाती ख्याल ये है कि किसी भी आ, किसी दूसरे मुल्क की इन्वेस्टमेंट का असर लेने आपके ऊपर किस हद तक असर आता है वो आपके अंदरूनी मामलात पे बहुत ज़्यादा मुनहसर होता है।
ठीक।
जहाँ तक CPEC की बात है तो ये इन्वेस्टमेंट और जो इसकी इनिशियल इन्वेस्टमेंट भी थी छियालीस अरब डॉलर, ऐसा नहीं था कि उसमें से सारी की सारी इन्वेस्टमेंट चाइनीज़ प्राइवेट और पब्लिक कंपनीज कर रही थी तो पाकिस्तान की तरफ से नहीं हो रही थी। मैं यहाँ पे ये बताती चलूँ कि जो बिल्कुल शुरू का फेज़ था जब ये अनाउंस हुआ, सिर्फ उसमें जो चाइना की तरफ से यहाँ इन्वेस्टमेंट की गई वो चाइना के जीडीपी का 0.6 परसेंट और पाकिस्तान के जीडीपी का सिक्स परसेंट था ऑलमोस्ट।
ठीक।
तो आपने तब भी 18 अरब डॉलर की जो इनिशियल इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान के अंदर से हुई वो असल में आपके ही लोग इन प्रोजेक्ट के थ्रू अपने ही मुल्क में इन्वेस्टमेंट भी करें।
बिल्कुल।
तो ये इन्वेस्टमेंट एक डिफरेंट चीज़ है। आपका आपके पास पहले भी मॉडल्स मौजूद हैं, मल्टीनेशनल कंपनीज यहाँ काम करती हैं, वो किस तौर से काम करती हैं, वो कोई ईस्ट इंडिया कंपनी डेवलप नहीं कर रही हैं। उसका बहुत ज़्यादा फ़ायदा आपको है कि आपकी एम्प्लॉयमेंट कितनी जनरेट होती है यहाँ पे, आपके रिसोर्सेज यहाँ के यूज़ होते हैं।
हम्म।
अब वो टैक्स पे करते हैं आपको, आपका टैक्सिंग टैक्सेशन सिस्टम कितना इफ़ेक्टिव है।
आपका रिसोर्स मैनेजमेंट सिस्टम कितना इफ़ेक्टिव है और आपका ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट सिस्टम कितना इफ़ेक्टिव है, ये आपके मुल्क के गवर्नेंस स्ट्रक्चर पर डिपेंड करता है।
बिल्कुल।
एक बहुत अहम बात यहाँ पे ये है कि ये ईस्ट इंडिया कंपनी से ज़्यादा बड़ी डिबेट आगे चल के डेट ट्रैप की बनी, जो कि एक कॉन्सेप्ट वेस्ट की तरफ से आया कि डेट ट्रैप में फंसाया जा रहा है। और इसमें एक अहम वाक़या हुआ था जो कि बहुत ज़्यादा आप इंटरनेट पे जितने भी सोर्सेज पढ़ें तो उसमें कहा जाता है कि चाइना ने जो एक पोर्ट के ऊपर, श्रीलंकन पोर्ट के ऊपर कब्जा कर लिया क्योंकि वो पेमेंट्स पर डिफ़ॉल्ट कर गए।
बिल्कुल।
जो लीज होती है उसका बुनियादी मकसद ये होता है कि आपको ये इतने अरसे के लिए दी जा रही है और अगर आप अपनी पेमेंट्स पूरी नहीं करेंगे तो वो जाहिर है कि फंडिंग पार्टी जो है उसके उसके ओनरशिप राइट्स उस पर हो जाते हैं।
बिल्कुल।
तो ये श्रीलंका की मर्जी से ही हुआ था, तो उसको यहाँ पे अप्लाई नहीं किया जा सकता, नहीं होता।
ठीक, यानी हम इसको इतनी आ, इत, ये इतना आसान नहीं होता।
दूसरा, जो चाइनीज़ कर्जा इसकी मद में आ रहा है वो पाकिस्तान के टोटल कर्जों का सिर्फ दस फीसद है और उसका फ़ायदा पाकिस्तान को इसलिए भी हो है कि जो हम कर्जे लेते हैं आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक से, वो ज़्यादातर हमें दिए जाते हैं एडमिनिस्ट्रेटिव और सोशल सेक्टर, जो कि आउटपुट उस तरह प्रोड्यूस नहीं करते जिससे हम फर्दर डेवलपमेंट कर सकें।
सही। बिल्कुल। बिल्कुल।
ये इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट पे है जो कि आपको आगे चल के आउटपुट प्रोड्यूस करके देगा और ये बहुत आसान शराइत के करते हैं और इनका इंटरेस्ट रेट बहुत लो है as compare to what you are getting from IMF and world.
बिल्कुल। नहीं ज़ैनब, मुझे आपका वो जो एक पर्सपेक्टिव था ना जो फिर आपने बिल्कुल शुरू में दिया कि अगर आप चाइना को देखें और उसके उसकी हिस्ट्री को देखें तो वो कभी भी उनका जो अंदाज़ है वो वैसा नहीं रहा जैसे एक्सपेंशनिस्ट का होता रहा है।
हम्म
अच्छा ज़ैनब, इसमें एक आखिरी सवाल और उसके बाद मैंने मैंने रिजवान की तरफ चलना है क्योंकि इसका जो एंटरप्रेन्योरियल पर्सपेक्टिव है वो भी बड़ा क्रिटिकल हो जाता है हमारे लिए। अच्छा, आखिरी सवाल जो मैं आपसे करना चाह रही हूँ वो यही है कि इसका जो एक इम्पैक्ट है रीजन पे, यानी वो जो एक सवाल मैंने छोड़ दिया था ना शुरू में कि अच्छा मुझे लग रहा है कि एक बहुत बड़ा पॉलिटिकल शिफ्ट भी वर्ल्ड ऑर्डर में हम देखने वाले हैं। सो एज ए रीजन, चाहे वो उसका इंफ्रास्ट्रक्चर हो, चाहे वो उसकी एक पॉलिटिकल एग्जिस्टेंस हो और चाहे वो उसकी एक सोशल डेवलपमेंट हो, आप CPEC को रीजन के ऊपर, ठीक है, बिकॉज अगेन एक राइवलरी भी तो जिस तरह आपने कहा कि India is not yet the part of this project, क्योंकि रीजनल राइवलरी भी इसके अंदर इन्वॉल्व है, रीजन में इसका इम्पैक्ट और ख़ास तौर पे पाकिस्तान में इन तीनों हिस्सों में, इंफ्रास्ट्रक्चरल का तो आपने बता दिया, उसके अलावा एक सोशल और उसके अलावा एक पूरा जो एक आप यूँ समझ लें कि एक पूरा एक सेटअप रेडी होना है CPEC के हवाले से, वो इंफ्रास्ट्रक्चर हो, वो सोशल हो, वो लीगल हो, तो उसका जो इम्पैक्ट है overall region and specifically Pakistan, उसके हवाले से मुझे जानना है।
इस बात से तो इनकार नहीं किया जा सकता कि दुनिया अब यूएस चाइना राइवलरी में दाखिल हो चुकी है और ज़ाहिर है कि आपको जो मिडिल रेंज पावर्स होती हैं, जो रीजनल पावर्स होती हैं, जिस तरह पाकिस्तान है, आपको अपने आप को एडजस्ट करना पड़ता है जो भी ग्लोबल एनवायरनमेंट डेवलप हो रही है, ग्लोबल स्ट्रेटेजिक एनवायरनमेंट डेवलप हो रही होती है, जो पॉलिटिकल शिफ्ट्स आ रहे होते हैं। उन्नीस सौ सैंतालीस में जब पाकिस्तान बना था तो तब सबसे अहम डेवलपमेंट कोल्ड वॉर थी, जिसके हिसाब से पाकिस्तान को अपने आप को सेटल करना पड़ा और पाकिस्तान ने कैपिटलिस्ट ब्लॉक को ज्वाइन किया। अब पाकिस्तान इस मौके पे जब खड़ा होकर अपने आप को एनालाइज करता है तो पाकिस्तान इसको एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी के तौर पे देखता है, क्योंकि आपका सबसे बड़ा इशू, पाकिस्तान का सबसे बड़ा foreign policy, national security issue India ही रहा, जो कि पाकिस्तान का आर्च राइवल है। और इंडिया अपने आप को चाइना के मुकाबले की पावर देखता है और इंडिया अपने आप को चाइना के मुकाबले पे प्रोजेक्ट भी करना चाहता है, जिसमें अब पिछली एक दिहाई में यूएस ने इंडिया की बहुत हेल्प की है और यूएस इंडिया स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप अब इस लेवल पे पहुंच गई है कि पाकिस्तान को अपने ऑल्टरनेटिव्स देखने हैं। तो ये इस सिनेरियो में पाकिस्तान अपने लिए चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर को और चाइना की पिछले साठ साल की दोस्ती को और चाइना की पिछले साठ सत्तर साल का जो एक ताल्लुक़ रहा है पाकिस्तान के साथ उसको देखता है, जो कि पाकिस्तान को एक बहुत फीजिबल रिलेशनशिप लगता है उसके मुकाबले में जो पाकिस्तान का यूएस के साथ रहा। जब हम एक दफ़ा दोबारा नज़र डालते हैं कि हम CPEC को चला किस तरह रहे हैं, तो ये एक बड़ा जॉइंट मैकेनिज्म है, बराबरी की सतह पे है कि इन्वेस्टमेंट्स तो बेशक वहाँ से आ रही हैं, लोन्स भी आपको दिए जा रहे हैं, लेकिन दोनों हुकूमतों का मिलके एक जॉइंट कोऑर्डिनेशन कमेटी है, जिसकी वहाँ पे उनके जो रिफॉर्म्स कमीशन के वाइस प्रेसिडेंट हैं वो उसको हेड करते हैं और यहाँ से हमारे मिनिस्टर फॉर प्लानिंग हेड करते हैं, और उसके अंडर बहुत सारे जॉइंट वर्किंग ग्रुप्स हैं ट्रांसपोर्ट के लिए, एनर्जी के लिए और बाकी इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए, तो जिसकी मीटिंग्स होती रहती हैं। जिस तरह रिसेंटली टेंथ जेसीसी हुई, इसके बाद और मज़ीद होती रहेंगी, तो वो इसको।
एनालाइज करते हैं,
और इसकी फाइंडिंग्स उनकी वेबसाइट पे रिफ्लेक्ट भी हो रही हैं,
उनके शेयर होती हैं दोनों, वो अपने डेवलपमेंट देखते हैं, वो प्रोग्रेस देखते हैं। और एक बहुत इम्पोर्टेंट इस वक्त इसका जो बेसिक डॉक्यूमेंट है वो है CPEC का लॉन्ग टर्म प्लान जो 2017 में दिया गया, जिसके तीन फे, उन फेजेस में इसको डिवाइड किया गया कि 2017 से लेके 2020 तक इसका शॉर्ट टर्म पीरियड था, फिर 2020 से 25 तक मीडियम टर्म पीरियड है जिसमें बेसिक डेवलपमेंट सारी पूरी करनी है, और 2025 से लेके 30 तक जो इसका लॉन्ग टर्म पीरियड है जिसमें ओवरऑल पूरे का पूरा CPEC मुकम्मल हो जाएगा, अपने एग्जीक्यूट हो जाएगा अपने तमाम मुहर्रकात के साथ।
एग्जीक्यूट हो जाएगा पूरा।
तो अब यहाँ पे एक इशू ये भी है कि पाकिस्तान चूँकि अब इसको एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी के तौर पे ना सिर्फ ले चुका है बल्कि एम्ब्रेस कर चुका है और उसके फ़वाइद नज़र आना शुरू हो रहे हैं कि बिल्कुल इनिशियल स्टेज में ही एस्टिमेशंस थी कि सात लाख नौकरियां पैदा होंगी इससे, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली।
बिल्कुल
तो अब जब पाकिस्तान मीडियम टर्म के बहुत करीब है और उसके बाद लॉन्ग टर्म प्लान के फेज़ में एंटर होने वाला है, पाकिस्तान को सिर्फ अपने आप को पॉलिटिकली और इकोनॉमिकली इसके लिए तैयार नहीं करना, सोशल इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा होता है। क्योंकि जिस तरह हमने शुरू में बात की कि जो इकोनॉमिक कॉरिडोर्स और ट्रेड रूट्स होते हैं वो सिर्फ तजारती गुजरगाहें नहीं होती, वो कल्चरल एक्सचेंज का एक बहुत बड़ा ज़रिया होता है, नॉलेज एक्सचेंज का बहुत बड़ा ज़रिया होता है। एक चाइना सिर्फ एक मुल्क या एक रियासत नहीं है, चाइना एक पाँच हज़ार साल सिविलाइजेशन है जिससे हम बहुत कुछ सीख सकते हैं और यकीनन यहाँ पे हम भी किसी से कम नहीं हैं, हम एक इंडस रिवर सिविलाइजेशन है। तो ये जो एक एक्सचेंज है, ये जो एक सोशल एक्सचेंज है, इसका एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट जो होने जा रहा है उसके लिए भी हमें ज़ाहिर है कि अपनी सोसाइटी को तैयार करना है और जिसके लिए एक बहुत अहम ज़रिया होना चाहिए एजुकेशनल एक्सचेंज, लैंग्वेज लर्निंग, जिस पे हमें फोकस करना चाहिए और यंग स्टूडेंट्स को बहुत ज़्यादा फोकस करना चाहिए, क्योंकि एजुकेशनल एक्सचेंज, लैंग्वेज सीखने से और चाइनीज़ बिजनेस मैनेजमेंट पढ़ने से, चाइनीज़ Entrepreneurship पढ़ने से, चाइनीज़ कल्चर पढ़ने से कल को बहुत सारी ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ खुलेंगी कि जो आज अंडर ग्रेजुएट लेवल के स्टूडेंट्स हैं वो अपने आप को मार्केट में किस तरह कल को सेल कर सकते हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल। और ज़ैनब आपने बिल्कुल सही कहा कि एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस का रोल बड़ा अहम होता है, इसलिए जितनी भी लीडिंग यूनिवर्सिटीज़ हैं अब वो एक मुकम्मल अपना एक अलग सेटअप, एक अलग यूनिट बना रहे हैं फॉर the CPEC. और हमारी भी ये जो वीडियो रिकॉर्डिंग है बेसिकली उसी का हिस्सा है कि Virtual University of Pakistan जो है वो CPEC के हवाले से एक्सपर्ट्स को बुला के जो एक इंफॉर्मेशन है और सबसे ज़रूरी चीज़ कि चीज़ों को हम बेसिक लेवल पर समझें बजाय इसके उसको कॉमन मिथ्स के ऊपर हम जज कर रहे हों। आपने जहाँ तक बात छोड़ी कि जो ऑन्टरप्रन्योर्स हैं उनके लिए एक विंडो ओपन हुई है, तो रिजवान आपकी तरफ मैं आती हूँ।
इंडीड एक बहुत अहम, बहुत critical window of opportunity open हुई है हमारे एंटरप्रेन्योर्स के लिए और हमारे एसएमई सेक्टर के लिए। सो CPEC जब आ गया है और CPEC ने 2030 तक एग्जीक्यूट होना है, हमारे एसएमई सेक्टर के लिए ये कितना बेनिफिशियल है, हमारे एसएमई सेक्टर को कितनी तैयारी की ज़रूरत है और हमारे एंटरप्रेन्योर्स को इस एक अपॉर्चुनिटी को किस लेंस के साथ देखना चाहिए? That is a very important question.
शुक्रिया नौरीन। डॉक्टर ज़ैनब ने जिस तरह CPEC उसका तारीख़ी पस मंज़र और उसके जो असरात हैं उस पर गुफ्तगू की है, उसी बात को आगे बढ़ाते हुए देखिए, जो CPEC है ये एक मल्टी फैसेटेड प्रोजेक्ट है। अब हम इसको चूँकि इसके ऊपर सियासी नुक्ता नज़र से इतनी ज़्यादा हमारे यहाँ धूल उड़ाई गई है नेशनली भी और इंटरनेशनली भी, कि इसके जो इकोनॉमिक बेसिकली जो इसका स्पिरिट है वो कहीं दब के रह गया है। और इसी तरह से जो हमारे एंटरप्रेन्योर्स हैं जिन्होंने दरअसल जो इकोनॉमिक जो इसका एंगल है, आस्पेक्ट है, जो उन्होंने उसको एक्सप्लॉइट करना था वो हमारे सामने उस तरह से नहीं आया। जो CPEC है नौरीन, अब ये देखिए कि इसके अंदर मुख्तलिफ़ प्रोजेक्ट्स हैं, इसके मुख्तलिफ़ हिस्से हैं। इसमें एक हिस्सा एनर्जी से मुतल्लिक़ है, दूसरा हिस्सा जो है वो आपकी रोड इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट से मुतल्लिक़ है, तीसरा हिस्सा आपकी जो रेल इंफ्रास्ट्रक्चर है। अगर हम पाकिस्तान में रहें तो इसका जो फ्लैगशिप रेल का प्रोजेक्ट है वो पेशावर टू कराची या कराची टू पेशावर आप कहें, जो रेलवे लाइन है उसकी इन्हांसमेंट है, उसकी इम्प्रूवमेंट है, वो उसके अंदर है।
बिल्कुल।
उसके बाद CPEC के अंदर आपकी पोर्ट्स डेवलपमेंट है, आपकी जो ख़ास तौर पर जो ग्वादर पोर्ट है उसकी डेवलपमेंट इसके अंदर शामिल है। फिर इसके साथ साथ जो आपकी आईसीटी ऑप्टिक फाइबर बिछाई जानी है अलोंग द जो आपका CPEC का जो रूट है उसके ऊपर, वो भी इसका हिस्सा है। फिर इसके साथ साथ जो है वो CPEC के जो आपके इंट्रा सिटी प्रोजेक्ट्स हैं, जो मास ट्रांजिट प्रोजेक्ट, जिस तरह आपने ऑरेंज लाइन का प्रोजेक्ट देखा हो, इसी तरह सिटी डेवलपमेंट प्रोजेक्ट हैं जिस तरह ग्वादर पोर्ट के साथ ग्वादर की सिटी है, तो ये इसके मेन बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स हैं। अब आप देखिए कि ये जितने भी प्रोजेक्ट्स हैं ये अपने अंदर बेपनाह बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ लिए हुए हैं।
आप जितने प्रोजेक्ट कहते चले जा रहे हैं, मेरे भी जहन में और जो वीडियो देख रहे हैं उनके भी जहन में जो लिंकिंग इंडस्ट्रीज़ हैं, तो we can imagine the size of an opportunity कि जितनी जितने ये मल्टीपल प्रोजेक्ट्स हैं और जितनी इसके साथ इंडस्ट्रीज़ जुड़ी हुई हैं, तो we can say it's a mega opportunity for all the entrepreneurs.
देखिए ना, अभी तो CPEC में जिस तरह डॉक्टर ज़ैनब ने रेफ़र किया था कि इसने फेजेज़ में आगे बढ़ना है और अभी शायद हम इसके दूसरे फ़ेज़ में दाखिल हुए हैं। पहले फ़ेज़ के अंदर हमारे यहाँ दो एरियाज़ में सिर्फ काम हुआ है। एक एनर्जी के कुछ प्रोजेक्ट्स यहाँ पर लगाए गए हैं, जिस तरह आपने कोल बेस्ड प्रोजेक्ट साहिवाल में लगा है और इसके अलावा लगे हैं, जिसका इमीडिएट बेनिफिट पाकिस्तान को ये हुआ है कि वो जो हमारा इलेक्ट्रिसिटी क्राइसिस था एक बहुत सालों से, उसको हमने अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान ने बहुत हद तक ओवरकम कर लिया है। दूसरा जो है वो रोड के ऊपर आपकी डेवलपमेंट हुई है और किसी हद तक जो CPEC के एंगल से जो हमारी ग्वादर पोर्ट है उसकी डेवलपमेंट हुई है। आप इसको जी इसको आप फ़ेज़ वन अभी कहते हैं।
टूरिज्म इंडस्ट्री भी बहुत इससे बिल्कुल हम्म,
अगर मैं सिर्फ ये कहूँगा कि चूँकि हमारे यहाँ जो किक स्टार्ट हुआ CPEC का प्रोजेक्ट वो 2013 के अंदर इसके ऊपर मेन जिस तरह उन्होंने चाइनीज़ प्रेसिडेंट को भी बताया और यहाँ से पाकिस्तान गवर्नमेंट जो उस वक्त थी उसने उसको बहुत ज़्यादा वेलकम किया। अब उसमें 2013-14 के दौरान पाकिस्तान में बहुत सारे प्रोजेक्ट्स डिज़ाइन हुए और 15, 16, 17, 18 तक अब ऑन गोइंग भी हैं, वो प्रोजेक्ट्स इम्प्लीमेंट होते चले गए। तो मैं कह रहा हूँ कि वो अगर आप उस छोटे से साइज़ को देखें तो जो एनर्जी के प्रोजेक्ट्स थे, अब एक एनर्जी का जो प्रोजेक्ट लगता है उसमें मेन जो आपकी इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ आती हैं उसके साथ जिस इलाके में वो एनर्जी का प्रोजेक्ट लगता है, अब आप देखें ना, जो आप एस एम ईज़ के एंगल से अगर आप देखें तो एस एम ई का जो पॉपुलर रोल किसी इकोनॉमी में होता है वो ब्रिजिंग रोल होता है।
बिल्कुल।
वो असल में लार्ज स्केल जो आपका सेक्टर है उसको दो जगह से सपोर्ट देता है, सप्लाई साइड पे भी और उसको वो डिमांड साइड पे भी सपोर्ट दे रहा होता है। तो बहुत ज़्यादा इकोनॉमिक एक्टिविटी जो है वो जनरेट हुई एनर्जी के ही सिर्फ जो आपके मंसूबे लगे। उसके बाद जो आपकी मोटरवेज़ बनी और अब फर्दर भी वो बन रही हैं, एक्सटेंड हो रही हैं मोटरवेज़, उसमें आप देखें कि कितनी ज़्यादा बड़े और छोटे एंटरप्रेन्योर्स के लिए अपॉर्चुनिटीज़ जनरेट हुई।
बिल्कुल।
अच्छा, अब उसके बाद जो एक रेल का आपका जो पेशावर से कराची का मंसूबा है उसके अंदर आप देखें कि जो आपकी आ, मतलब आपकी ड्राई पोर्ट्स बनती हैं और आपकी जो सी पोर्ट्स बनती हैं, इसमें नौरीन आप ये देखिए कि क्लियरेंस का जो काम है वो कितना ज़्यादा है, फ्रेट फॉरवर्डिंग का काम कितना ज़्यादा है। उसके बाद अलॉन्ग द लाइन जब ये आपका पेशावर कराची वाला ट्रैक।
वाला प्रोजेक्ट चलेगा तो यहाँ पर नई डेवलपमेंट से आप देखें कि सर्विसेज कितनी ज़्यादा चाहिए होंगी।
बिल्कुल ऐसा ही है।
आपको रेलवेज़ के ऊपर जो है लोडिंग अनलोडिंग के सर्विसेज हैं, फिर एंटरटेनमेंट की सर्विसेज हैं, मेंटेनेंस की सर्विसेज हैं।
मेंटेनेंस की सर्विसेज हैं।
तो आप ये देखें कि अब ये एंटरप्रेन्योर्स ने अपने लेंस से देखना है, यानी कि मैं और आप तो निशानदेही कर सकते हैं कि ये ये वो एरियाज़ हैं जहाँ पर बेशबहा अपॉर्चुनिटीज़।
बिल्कुल।
अब चूँकि इन्होंने एक रेफ़र किया जो स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स बन रहे हैं और उनके अंदर जो बिजनेसमैन के लिए जितनी ज़्यादा कंसेशंस हैं और कितने सालों की कंसेशंस हैं, आप अगर ये देखें कि सिर्फ वही हमारे एस एम ईज़ और जो हमारे एंटरप्रेन्योर्स हैं अगर उन्हीं को वो अवेल कर लें, क्योंकि अब जो सेकंड फेज़ है इसके अंदर ज़्यादा गवर्नमेंट का जो फोकस है पाकिस्तान के अंदर वो स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स की जो एक्टिवेशन है उसके ऊपर है, ताकि हम इसको आ, मतलब हमारे एंड पे थोड़ा सा डिले भी हुआ है लेकिन अब दोबारा मेरा ख्याल है हम स्ट्रीमलाइन हो गए हैं।
बिल्कुल।
तो उससे आप देखें कि बहुत सारी, यानी कि मतलब आप नाम लेती चली जाएं और आप देखते चले जाएंगे कि तकरीबन वो तमाम सेक्टर जो पाकिस्तान में इस वक्त का हैं जो काम कर रहे हैं उन तमाम के अंदर CPEC की वजह से बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ पैदा होने जा रही हैं। और वो ये एग्जिस्टिंग आपके लार्ज स्केल कंसर्न्स के लिए भी अपॉर्चुनिटीज़ हैं और आपके जो पोटेंशियल जो आप बार बार नाम लेती हैं ना अपनी वीडियोस के इंट्रोडक्शन में, लर्नर्स, वो लर्नर्स जो कि इंटेंड करते हैं कि ट्रांसफॉर्म होंगे इनटू द पोटेंशियल Entrepreneurs, इन तमाम आपके जो पोटेंशियल Entrepreneurs हैं, यानी अगर मैं एक बात कहूँ, जितना थोड़ा मैंने इसको देखा है CPEC की चीज़ों को, अगर आपके यूनिवर्सिटी ग्रेजुएट्स जो इस वक्त यूनिवर्सिटीज़ में इंजीनियरिंग आपके स्कूल्स हैं या बिज़नेस स्कूल्स हैं या आपके दूसरे स्कूल से जो लोग फारिग हो रहे हैं, वो सिर्फ अगर CPEC को ही फोकस बनाकर अपॉर्चुनिटीज़ काउंट करने की कोशिश करें तो शायद जो हमारे इस वक्त यूनिवर्सिटीज़ में, स्कूल्स में, बिज़नेस स्कूल्स में, इंजीनियरिंग स्कूल्स में जो ग्रेजुएट्स हैं, शायद उनको कहीं नौकरी ना करनी पड़े।
पोटेंशियल Entrepreneurs, बिल्कुल बिल्कुल,
उनके लिए इतनी सारी अपॉर्चुनिटीज़ हैं, वो बिल्कुल बन सकते हैं।
वो खुद Entrepreneurs बन जाएं।
गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा आप देखें जेनरस है इस हवाले से। तो ये तो आप देखें पाकिस्तान के अंदर इन प्रोजेक्ट्स की वजह से अपॉर्चुनिटीज़ हैं। फिर आप ये देखिए कि ये बुनियादी तौर पे जो ये जिस तरह उन्होंने बेल्ट एंड रोड जो आपका बी आर आई का इनिशिएटिव है, जिसके अंदर इंटरनेशनल ट्रेड बहुत सारी पाकिस्तान के अंदर आनी है। फिर आप ये देखें कि जब यहाँ पर बेसिकली ट्रांसपोर्टेशन होगी तो जहाँ पर इंटरनेशनल कम्युनिटी ने यहाँ पर मूव करना है, उसके साथ जो अभी आपने एक टूरिज़्म का जिक्र किया, अब आप ये देखें कि जितनी सड़कें बन रही हैं आपकी, इससे फासले सिमटते चले जा रहे हैं।
नॉर्दर्न एरियाज़ में जो बहुत ज़्यादा अब रुझान बढ़ा है, हम ये जो बहुत ज़्यादा जाना शुरू हो गए हैं, बिल्कुल।
वो वो अच्छी सड़कों की वजह से, वो जो आपकी स्वात मोटरवे बनी है, हज़ारा मोटरवे बनी है, उसकी वजह से है।
Karakoram is a very beautiful motorway.
बहुत अच्छा। आप ये एक और चीज़ देखें, CPEC का एक प्रोजेक्ट जो यहाँ पंजाब को सिंध के साथ, कराची के साथ लिंक कर रहा है मोटरवे के साथ, आप देखेंगे कि जो पंजाब के लोगों का रुझान है सिंध की तरफ, जो टूरिज़्म है, जो ही ये लाहौर सखर तक मुकम्मल हो गई है, कराची तक जब मुकम्मल हो जाएगी तो आप देखेंगे कि जो tourism between Sindh and Punjab है उसकी कितनी ज़्यादा डेवलपमेंट होती है। एक और मैं आपको चीज़ बताना चाहता हूँ कि CPEC का एक प्रोजेक्ट जो है वो ऑप्टिक फाइबर को बिछाना भी है और अलोंग द ये जो बेल्ट एंड रोड हैं इनके साथ साथ इंटरनेट की हाई स्पीड सर्विसेज को फराहम करना है।
बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल।
तो आपके जो आईटी स्कूल्स हैं उनके ग्रेजुएट्स के लिए बेबहा अपॉर्चुनिटीज़ आ रही हैं, हार्डवेयर वालों के लिए भी और सॉफ्टवेयर वालों के लिए भी।
बिल्कुल बिल्कुल
अब आपने उस लेंस से देखना है कि आप किस तरह से उसको लेकर चल सकते हैं।
ठीक हो गया। रिजवान, आज जो एक सवाल आ, मेरे जो जहन में था कि एक एंटरप्रेन्योर को फिर क्या तैयारी करनी है, आई थिंक जितनी डिटेल में आपने शेयर किया है अपने व्यूज़ को, उसी में कवर हो गया है कि you need to prepare yourself, वो स्किल डेवलपमेंट हो, वो अपॉर्चुनिटी को किस तरह कैपिटलाइज करना है वो हो, या आ, कौन सी इंडस्ट्री में क्या डायनामिक्स चेंज हो रहे हैं उसके हवाले से, जिसे कहते हैं अपनी इंफॉर्मेशन एक्सेस बेहतर करना हो, ये सारी चीज़ें एक तैयारी हैं एक एक एंटरप्रेन्योर के लिए कि वो किस तरह से CPEC और उससे रिलेटेड जितने भी बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ है उसको अनपैक कर सकता है। To close the discussion, doctor Zainab, आखिरी सवाल, अगर uh, हमारे जितने भी व्यूअर्स हैं वो चाहते हैं कि वो एक ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन ले सकें अबाउट द CPEC, ठीक है, तो uh, सबसे बेहतरीन, क्योंकि अब हम सारे इंटरनेट को बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं, तो सबसे वायबल और सबसे रिलायबल इंटरनेट सोर्स कौन सा है?
CPEC की अपनी वेबसाइट cpec dot G O V dot P K, अगर ये डायरेक्टली आपको उस वेबसाइट पे ले जाएगा।
उनके
ये actually planning commission, Pakistan planning commission की वेबसाइट पे CPEC का अलहदा सेक्शन है। आप प्लानिंग कमीशन की वेबसाइट के थ्रू भी जा सकते हैं, otherwise C PEC dot G O V dot P K सबसे शॉर्टेस्ट लिंक है जो आपको डायरेक्टली उस ऑथेंटिक है, जहाँ पे आपको जितनी अपडेटेड इंफॉर्मेशन होगी CPEC प्रोजेक्ट्स के हवाले से, उन तमाम सेक्टर्स के हवाले से जिनमें CPEC में जो इन्वेस्टमेंट हो रही है और जो प्रोजेक्ट्स डेवलप हो रहे हैं, कितने किस किस्म के कौन से कहाँ कहाँ energy project, road project, railways, इंट्रासिटी,
ठीक, और सबसे रिलायबल, ठीक, इवन कि उनकी जो वर्थ ऑफ इन्वेस्टमेंट है वो भी बिल्कुल मेंशन है वहाँ पे, सो उससे आप मैग्नीट्यूड का अंदाज़ा लगा सकते हैं किसी प्रोडक्ट का।
बिल्कुल बिल्कुल वो सब कुछ वहाँ मेंशन्ड है, बिल्कुल लगा सकते हैं। और उस वो उनमें जो चेंजेस आती हैं वो भी साथ साथ अपडेट होती हैं,
एंड आई थिंक उनकी पब्लिकेशंस भी, जिस तरह आपने मीटिंग का हवाला दिया तो मीटिंग के जितनी भी आ, हवाले से जो हैं वो सब कुछ वहाँ पर मौजूद है।
सब वहाँ से। और जो जिस डॉक्यूमेंट की मैंने बात की, लॉन्ग टर्म प्लान, इसकी कॉपी भी वहाँ मौजूद है। और जितनी जे सी सीज अब तक हो चुकी हैं, उनके जॉइंट वर्किंग ग्रुप्स की जितनी मीटिंग्स और डेवलपमेंट्स होती हैं उसमें, वो सब वहाँ अपडेट होता है।
बिल्कुल बिल्कुल
तो सबसे ज़्यादा रिलायबल सोर्स CPEC की अपनी गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की जो वेबसाइट।
अपनी ऑफिशियल वेब वेबसाइट है। Doctor Rizwan, thank you very much for joining me. Doctor Zainab, thank you very much for joining me. CPEC एक बहुत बड़ा टॉपिक है, बड़ा वसी टॉपिक है। हम इसके बारे में और डिटेल में एडवांस टॉपिक्स के साथ बात करेंगे। See you in the next video.